चार चीजें जाकर के फिर कभी नहीं लौटती। मुंह से निकली हुई बात, छूटा हुआ तीर, बीती हुई उम्र और मिटा हुआ ज्ञान। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और दीपावली से संबंधित वो बातें जिनसे पता चलता है कि आने वाला है पैसा, वो संकेत बता रहा हूं इस एपिसोड में। हिंदू धर्म में शकुन और अपशकुन की मान्यता बहुत पुरानी है। विभिन्न संकेतों के माध्यम से शकुन अपशकुन के बारे में जाना जा सकता है। ये संकेत भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में हमें पहले से सूचित कर देते हैं। इन संकेतों का माध्यम सपने भी हो सकते हैं या कुछ और भी। कुछ ऐसे संकेत भी होते हैं जो हमें धन लाभ होने के बारे में पहले से ही बता देते हैं। आवश्यकता है तो बस उन संकेतों को समझने की। आज मैं आपको कुछ ऐसे ही संकेतों के बारे में बता रहा हूं जो लक्ष्मी अर्थात धन के आगमन के बारे में हमें पहले से ही बता देते हैं। शकुन शास्त्र के अनुसार अगर किसी की हथेलियों में लगातार खुजली हो तो समझ लेना चाहिए कि उसे फाइनेंशियली गेन होने वाला है। कोई भी व्यक्ति से लेन देन करते समय पैसा हाथ से छूट जाए तो समझ जाना चाहिए कि फाइनेंशियली गेन होने वाला है। इसका अर्थ ये नहीं है कि आप बैग में से पैसा निकालते हुए जानबूझ करके पैसा आप छोड़ दें या गिरा दें, इससे नहीं होगा गेन। ये वास्तव में सावधानी रखते हुए भी छूट जाए, अनायास छूट जाए तो उसको बोल सकते हैं ये शकुन है, फाइनेंशियली गेन होने वाला है, ऐसी मान्यता है। फाइनेंशियल गेन से संबंधित कोई भी काम पर आप जा रहे हैं, आपको मालूम है कि इस काम से मुझे पैसा मिलने वाला है, कोई काम मिलने वाला है, कोई टेंडर मिलने वाला है, और या फिर जिससे पैसा मांग रहे हैं वो पैसा देने वाला है, उसने एश्योर किया है। उस काम पर जाते समय यदि पीले कपड़ों में कोई सुंदर स्त्री दिख जाए तो ये भी समझना चाहिए कि धन प्राप्ति का संकेत है, अर्थात आपका काम होने वाला है। इसके अलावा यदि थर्सडे को अर्थात गुरुवार को कोई कन्या पीले कपड़ों में दिख जाए, आप जा रहे हो और वो सामने से आ जाए अर्थात शकुन हो जाए, तो इसे भी फाइनेंशियल गेन अर्थात धन लाभ का संकेत मानना चाहिए, संकेत समझना चाहिए। यदि कहीं जाते समय नेवले द्वारा रास्ता काट जाए या नेवला दिख जाए तो इसे फाइनेंशियल गेन का संकेत मानना चाहिए और ये बहुत ज़्यादा शुभ संकेत है। तो आपने कुबेर की फोटो देखी होगी, कुबेर की तस्वीर देखी होगी, कुबेर की मूर्ति देखी होगी, तो उनकी गोद में आपने नेवला देखा होगा। नेवला धन का परिचायक है, खजाने का परिचायक है। धन के देवता अर्थात धन के कोषाध्यक्ष हैं, देवताओं के खजांची हैं, वो भी धन के कुबेर देव हैं। वो नेवले को प्यार करते हैं, नेवले को दुलारते हैं, नेवले को हाथ में लेकर के बैठे रहते हैं। ऐसी स्थिति में यदि आपको कभी भी अनायास दिख जाए, इसका मतलब है कि आपके पास में लक्ष्मी आने वाली है।
शुक्रवार को आपको केसरिया रंग की गाय दिख जाए तो समझना चाहिए कहीं से अचानक फाइनेंशियल गेन के योग बनने वाले हैं या कुछ न कुछ काम ऐसा होने वाला है जिससे पैसा ही पैसा बरसने वाला है। जो व्यक्ति अपने सपने में मोती, मूंगा, हार या मुकुट आदि देखता है, उसके घर में लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करती है। सपने हकीकत बन जाते हैं, सपने इंडिकेशन देते हैं आने वाले फ्यूचर का, आने वाले भविष्य का। क्योंकि जो सिक्स सेंस है या इंट्यूशन पावर है, उसको आने का जो जरिया है वो थॉट है, विजन है, सपना है, या फिर आपको अनायास कुछ न कुछ ऐसे जागती आंखों से भी कई बार पता चल जाता है कि अरे वो आने वाला है, और थोड़ी ही देर में आप देखते हैं कि वो व्यक्ति आपके दरवाजे पर होता है। सपने में जिसके दाहिने हाथ में सांप काट ले, अर्थात राइट हैंड में सांप काट ले, उसे भी धन प्राप्ति के योग मानते हैं। जो जो भी वस्तु जीवन में अशुभ है वो सपने में अगर दिखाई दे तो उसको शुभ माना जाता है। यों कोई भी व्यक्ति की लाश को अच्छा नहीं माना जाता, अर्थात उस व्यक्ति के घर में इतना बड़ा गम हुआ है, लेकिन सपने में यदि आपको मुर्दा दिखाई दे जाए, लाश दिखाई दे जाए, उसको अच्छा माना जाता है। सांप यों दिखाई दे जाए तो व्यक्ति डर जाता है, लेकिन यही सांप सपने में दिखाई दे जाए तो अच्छा माना जाता है। यदि कोई व्यक्ति सपने में किसी को चेक लिख करके दे रहा है तो उसे विरासत में धन मिलने की संभावना से जोड़ना चाहिए, अर्थात पेरेंटल प्रॉपर्टी मिलने वाली है या पेरेंटली कोई ना कोई गेन तो आपको मिलने वाला है। जो व्यक्ति अपने सपने में पका हुआ संतरा या गेहूं देखता है उसे जल्दी ही अतुल धन संपत्ति प्राप्त होने के योग बनने लगते हैं। तो ये थे ऐसे संकेत जो आपके जीवन में यदि आपको पता चले या आपकी लाइफ में घटते हैं, इसका मतलब है आपका काम होने वाला है। और उस समय फिर उत्साह दुगना हो जाता है क्योंकि कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। ये आपको एहसास होने लगता है कि मेरा काम तो होना ही वाला है। यदि आपको इंटरव्यू पे जाते हैं और आपको पता चलता है कि आपके पिताजी ने कोई अप्रोच लगा दी है या आपकी जान पहचान के अंकल ही इंटरव्यू लेने वाले हैं, तो आपका कॉन्फिडेंस और आपका सीना कैसे चौड़ा हो जाता है, क्योंकि आपको पता है कि नौकरी आपको मिलने वाली है। ठीक उसी ढंग से ये जो संकेत हैं ये भी आपको गेन की ओर इशारा करते हैं। जो ही आपको ये गेन का संकेत मिलेगा, आपका कॉन्फिडेंस भी बहुत ज़्यादा बिल्डअप हो जाएगा और एक प्रकार से वो काम होने की गारंटी हो जाएगी। उससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए। आज इस एपिसोड में बस इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।